जम्मूवन कश्मीर वाज इस विल अलवेज बी अपाथ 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 अपूरी दुनिया ने देखा भारतिय विदेशमंत्री एस जैशंकर ने आतंक पर पाकिस्तान को खूम सुनाया लेकिन इसी बीच एक पाकिस्तानी पत्रकार ने कुछ ऐसा पूछ डाला कि एस जैशंकर ने कूटनीती की मैदान में कर दिया पाकिस्तान को क्लीन बोल्ड कंगाल पाकिस्तान की हालत कुछ ऐसे हो गई है कि वो अगले सौ सालों तक भारत से दुश्मनी नहीं करेगा इसी बीच पाकिस्तान से आए एक पत्रकार ने विदेश मंत्री एस जैशंकर से पूछा बिलावल भुटो जर्दारी ने भारत आकर एक सहासिक कदम उठाया है इसके लिए उनकी पाकिस्तान में आलोचना भी हुई ऐसे में भारत उनके इस कदम को कैसे देखता है साथ ही दोनों देशों में फिर से डिप्लोमेटिक संबंद शुरू हो क्या उसको लेकर कोई रोड मैप है इसके जवाब में विदेश मंत्री जैशंकर ने सीधे लफजों में पाकिस्तान को जम कर धोया पाकिस्तानी पत्रकार के सामने ही विदेश मंत्री जैशंकर ने पाकिस्तान को आतंक की इंडस्ट्री का प्रवक्ता कह डाला साथ ही एस जैशंकर ने सीधे लफजों में पाक से पियो के खाली करने की डेट मांग ली जैशंकर ने कहा कि आतंक के पीडित और उन्हें पालने वाले साथ नहीं बैठ सकते उन्होंने बिलावल से मुलाकात पर कहा कि उनसे मेरी मुलाकात एक विदेश मंत्री के तौर पर ही हुई उनके साथ वैसा ही बरताओ किया गया तेन सवाल जो है वह पाकिस्तान पर थे एक सवाल जो है वो चाइना पर था तो यह तीन सवाल जो पाकिस्तान वाले सवाल जो है मैं एक साथ लेना चाहूंगा यह टाकिर शुवाल फ़र्यृ introduction Suppose thing, Let me call it racist, As the foreign minister of SCO Member states Mr Bhutoh Zardari was treated accordingly. A promoter, justifier and I am sorry to say, cetutely spokesperson of a terrorist industry which is the mainstay of Pakistan his positions were called out and they were counted including at the SEO meeting अपका दूसरा जो था वो G20 के बारे में था now you know I don't think there is a G20 issue to debate with anybody certainly not with a country which is nothing to do with the G20 Jammu and Kashmir was, is, will always be a part of India and the G20 meetings are held in all the Indian states and union territories so it is completely natural that it is held there जो आपका जो दूसरा सवाल जो था कि from what I understood that India and Pakistan should sit together you know, victims of terrorism do not sit together with perpetrators of terrorism to discuss terrorism. Victims of terrorism defend themselves counter acts of terrorism they call it out they delegitimize it and that is exactly what is happening so to come here and preach these hypocritical birds as though we are on the same boat S.J. Shankar सिर्फ यही नहीं रुके उन्होंने कहा कि Article 370 हो गया है History उन्होंने दो टूक कह दिया है कि कश्मीर पर पाकिस्तान से बाच्चीत करने के लिए सिर्फ एक ही मसला बचा है पाक अधिकृत कश्मीर से वो कब भागेगा इस बात का लोगों को जितनी जल्दी एहसास हो जाए उतना अच्छा होगा